नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत बेहतर होंगे। दोस्तों, आज आप लोगों के मध्य एक बार फिर उपस्थित हुआ हूँ AGNIVEER सीरीज की इस वीडियो को लेकर। दोस्तों, 20 सितंबर को AGNIVEER का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया गया है। दोस्तों, जो भी अभ्यर्थी इसमें सफल हुए हैं उन्हें बहुत बहुत बधाइयाँ। और दोस्तों, जो अभ्यर्थी इसके लिए तैयारी कर रहे थे और सफल नहीं हो पाए, उम्मीद करता हूँ वो अपने प्रयास या अपनी कोशिशें नहीं छोड़ेंगे और आगे भी प्रयास जारी रखेंगे, जिससे कि वो नेक्स्ट भर्ती में सेलेक्ट हो पाएँ। दोस्तों, मेरी इस आज की वीडियो का मेन पर्पज़ है अग्निपथ स्कीम्स की बेसिक टर्म्स एंड कंडीशंस के बारे में चर्चा करना और इसके जो भी साइलेंट ASPECTS हैं, इसकी सर्विसेज क्या हैं, इसमें क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, इन सभी के बारे में इस वीडियो में हम आज डिटेल में चर्चा करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे इनरोलमेंट की। A candidate will be enrolled in Agnipath scheme under Army Act 1950 for the duration of 4 year. मतलब जो भी कैंडिडेट्स अग्निपथ स्कीम में इनरोल्ड हो रहे हैं वो army एक्ट 1950 के अंडर हैं और उनकी सर्विस जो कंडीशन है ओनली 4 इयर्स के लिए है। Agniveers so enrolled are subject to Army Act 1950 and will be go wherever ordered by land, sea और एयर। मतलब AGNIVEERs जो हैं वो 1950 के अंडर आते हैं और उन्हें जहां भी आदेश दिया जाएगा वो जाने के लिए बाधित होंगे थ्रू लैंड, सी और एयर, यानी जल, भूमि और आकाश के थ्रू। नंबर थर्ड कंडीशन है Agniveers so enrolled under the scheme will not eligible for any type of pension और ग्रेजुटी। यानी AGNIVEERs जो इस स्कीम के थ्रू इनरोल्ड होंगे वो किसी भी तरह की पेंशन और ग्रेजुटी के लिए योग्य नहीं होंगे। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं सर्विसेज की। दोस्तों, service of every Agniveer will be commence with effect from date of enrolment. यानी AGNIVEER की जो सर्विस है वो उसकी भर्ती की तारीख से ही काउंट होगी, यानी भर्ती की तारीख से 4 साल तक। Leave, uniform, payment and allowances are during his service will be governed by concern orders and letters. इसका मतलब है दोस्तों, आपकी सर्विस के दौरान आपकी छुट्टी, वेतन, जो भी भत्ते हैं वो सभी गवर्नमेंट के ऑर्डर्स के अनुरूप आपको दिए जाएंगे। Agniveer will be assigned any duty of organisation interest.
And changes in time to time. मतलब AGNIVEER को हर वो उस तरह की ड्यूटियाँ करनी पड़ेंगी जो भी उसके ऑर्गेनाइजेशनल इंटरेस्ट के अंडर आता है और समय समय पर इसके लिए फर्दर ऑर्डर्स जारी किए जाएँगे। Persons enrolled in Agniveer scheme will be undergo medical, physical and written test time to time as per the orders of government. मतलब जो भी AGNIVEER स्कीम के अंडर जो भी बंदे या लोग इसमें इनरोल्ड होंगे वो समय समय पर मेडिकल जांच, फिजिकल जांच और रिटन टेस्ट के लिए एलिजिबल होंगे, यानी उन्हें समय समय पर इस टाइप के टेस्टेज देने होंगे। Agniveer can be posted to any regiment oblique unit and further transferred to any other organisation in organisation interest. इसका मतलब है AGNIVEER हैं वो किसी भी रेजिमेंट ऑब्लिक यूनिट में पोस्टेड किए जा सकते हैं और अगर फर्दर उसकी ज़रूरत किसी और जगह है तो वो वहाँ भी ट्रांसफ़र किए जा सकते हैं। हमारी आज की इस वीडियो का थर्ड टॉपिक है डिस्चार्ज। आइए अब बात करते हैं डिस्चार्ज पॉलिसी के बारे में। All the Agniveers will be discharge on completion of four year service, यानी सभी AGNIVEER स्वतः डिस्चार्ज किए जाएँगे चार साल कंप्लीट होने के बाद। On discharge of completion of four year service all the Agniveer will be paid Sevanidhi package, यानी जो भी AGNIVEER चार साल की सर्विस कंप्लीट करके डिस्चार्ज होंगे उन्हें सेवानिधि पैकेज दिया जाएगा। सेवानिधि पैकेज के बारे में मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आप लोगों को इस विषय में जानकारी चाहिए तो आप उस वीडियो को रेफर कर सकते हैं। Agniveers will not eligible for E C H S, C S D and ex serviceman status, यानी AGNIVEER किसी भी तरह की ई सी एच एस, कैंटीन और एक्स सर्विसमैन क्राइटेरिया के लिए एलिजिबल नहीं है। Agniveers are also under official secret act 1923, यानी जितने भी AGNIVEER हैं वो अपनी सेवा के दौरान ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 के अंदर आते हैं। दोस्तों, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 के अंदर हम किसी भी तरह की कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन, कोई मैप, कोई फोटोग्राफ किसी भी अदर व्यक्ति को साझा नहीं कर सकते। ये एक क्राइम है और AGNIVEER भी अपनी सर्विस के दौरान इस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंडर आएँगे। अब दोस्तों बात करते हैं इस वीडियो के सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक की तरफ, इनरोलमेंट फॉर रेगुलर कैडर। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि AGNIVEER बैच में से 25% कैंडिडेट्स जो कि इंडियन army के रेगुलर कैडर में नियुक्त किए जाएँगे। दोस्तों इसमें लिखा हुआ है कि each batch of Agniveer will be offered To enrolled as regular cadre of Indian army यानी ऑर्गेनाइजेशन इंटरेस्ट ऑर्गेनाइजेशनल रिक्वायरमेंट यानी उस रेजिमेंट की ज़रूरतों के मुताबिक agniveer का हर बैच उसमें से 25 परसेंट लोग रेगुलर कैडर में शामिल किए जाएँगे। इसके लिए उन्हें एक एप्लीकेशन भरनी होगी। उसमें उनका जो भी वहाँ पर फिजिकल क्राइटेरिया है, इंडिविजुअल का मेडिकल क्राइटेरिया है, उसकी रिटर्न कैपेबिलिटी है, उसके आधार पर 25 परसेंट agniveer रेगुलर कैडर में शामिल किए जाएँगे। Agniveers so enrolled as regular cadre will be required to serve 15 year in Indian army यानी वो agniveer जो इंडियन army के रेगुलर कैडर में शामिल हो जाएँगे, उन्हें इसके आगे भी 15 साल की रेगुलर सर्विस करनी होगी। और कोई भी agniveer अपने रेगुलर कैडर के लिए कोई भी क्लेम या दावा नहीं कर सकता। ये इंडियन army की जूरिडिक्शन और उसकी जूरीज पर डिपेंड करेगा कि कौन agniveer रेगुलर कैडर में सेलेक्ट होगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं agniveer की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के बीच agniveer के कैंडिडेट की उम्र होनी चाहिए। जेंडर एंड मैरिटल स्टेटस यानी पुरुष और महिला, उसके अलावा उसका, उसको अविवाहित होना बहुत ज़रूरी है। Medical standards, medical standards agniveer भर्ती के लिए सेम एज इंडियन army के रेगुलर कैडर की तरह ही रखे गए हैं, क्योंकि agniveer में से ही 25% जो कैंडिडेट हैं वो इंडियन army के रेगुलर कैडर में शामिल होंगे, इसलिए medical test as like regular army के टेस्ट की तरह ही किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों ट्रेनिंग, ट्रेनिंग इंडियन army के जिस वो रेजिमेंट के लिए agniveer का चयन होगा उस रेजिमेंट की ज़रूरतों के मुताबिक उसे बेसिक और एडवांस ट्रेनिंग दी जाएगी। अलॉटमेंट ऑफ सर्विस नंबर, दोस्तों हर agniveer को उसकी सर्विस नंबर अलॉट की जाएगी ऑन रिपोर्टिंग ऑफ सेंटर, यानी जब भी कभी agniveer अपने सेंटर में जिस दिन रिपोर्ट करेंगे उन्हें उनका सर्विस नंबर दिया जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं लीव यानी छुट्टी के बारे में। Leave will be the subject of exigency of service, यानी दोस्तों छुट्टियों का जो विषय है वो उसकी सर्विस कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करता है। वैसे जो अभी तक का डिसाइड है, agniveer को 30 दिन की एनुअल लीव और मेडिकल लीव ऑथराइज है as per the instruction of medical authority.
दोस्तों, अब बात करते हैं ऑनर्स एंड अवार्ड्स के बारे में। AGNIVEER भी भारतीय सेना में मिलने वाले सभी ऑनर्स एंड अवार्ड्स के लिए एप्लीकेबल हैं, यानी जो भी रेगुलर कैडर्स को जो भी इनाम दिए जाते हैं, जो भी मेडल्स दिए जाते हैं, वो सभी AGNIVEER को भी दिए जाएंगे। तो अब बात कर लें मेडिकल और सीएसडी फैसिलिटीज़ के बारे में। दोस्तों, जो भी इंडियन army के रेगुलर कैडर को सारी जो सीएसडी और मेडिकल के बेनिफिट्स हैं या जो भी उन्हें स्कीम्स दी जाती हैं, वो सभी AGNIVEER को भी उनकी चार साल के सर्विस के दौरान सेम एप्लीकेबल होंगी। तो AGNIVEER के पे एंड अलाउंसेस के बारे में मैं अपनी पिछली वीडियो में बहुत डिटेल में चर्चा कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी एक नज़र डाल लेते हैं। दोस्तों, फर्स्ट ईयर में लगभग तीस हज़ार रुपये पर, पर मंथ इनका पैकेज दिया जाएगा। सेकेंड ईयर में तैंतीस हज़ार रुपये लगभग, दोस्तों थर्ड ईयर में छत्तीस हज़ार पाँच सौ के लगभग और फोर्थ ईयर में चालीस हज़ार के लगभग। और इस, अ, अमाउंट में उनके अलाउंसेज भी ऐड किए जाएंगे, यानी जिस भी क्षेत्र में वो सेवा कर रहे हैं वहाँ का अतिरिक्त भत्ता इसमें ऐड करके उन्हें दिया जाएगा। दोस्तों, ऑन रिटायरमेंट उन्हें सेवानिधि पैकेज दिया जाएगा, जो कि लगभग बारह से तेरह लाख रुपए के अप्रॉक्स होगा। इसकी भी डिटेल मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आप लोगों को इसमें इससे कंसर्न कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आप उस वीडियो को रेफर कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो सरकार की ओर से प्रत्येक AGNIVEER के लिए अड़तालीस लाख रुपए का एक जीवन बीमा भी किया गया है। इसके लिए किसी भी तरह का कोई कंट्रीब्यूशन AGNIVEER से नहीं लिया जाएगा। दोस्तों, अगर सर्विस के बीच में कोई भी AGNIVEER अपनी सेवा से इस्तीफा देना चाहता है तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाएगा। और in terms of very serious cases competent authority की सैंक्शन के बाद ही वो अपनी सेवा से मुक्ति पा सकता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं AGNIVEER की सर्विस कंप्लीट होने के बाद AGNIVEER को क्या-क्या बेनिफिट्स दिए जाएंगे। देखिए दोस्तों, सेवानिधि पैकेज के बारे में मैं पहले चर्चा कर चुका हूँ। उसके अलावा उन्हें एक AGNIVEER स्किल सर्टिफिकेट दिया जाएगा, यानी उसने सर्विस के दौरान में क्या सीखा है, क्या काम किया है, उसकी उपलब्धताएं क्या हैं, इस आधार पर उसे एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसके अलावा भी जो AGNIVEER दसवीं पास करके भर्ती हुआ है उसे ट्वेल्थ का एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसकी भी जो मार्किंग होगी वो उसकी सर्विस के अकॉर्डिंग की जाएगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरे कंटेंट पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको मेरे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और अगर मेरे किसी भी व्यूअर का कोई कमेंट, कोई क्वेरी या कोई क्वेश्चन है तो वो कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछ सकता है, उसकी समस्या का अवश्य समाधान किया जाएगा। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नेक्स्ट जानकारी भरी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।